ये देखिए गाइस, अपनी यम्मी सी सब्जी टेस्टी हम पर सर्व कर रहे हैं, जो कि आप देख रहे हैं। होटल स्टाइल यम्मी टेस्टी और बिल्कुल घर के ही इंग्रेडिएंट से बनने वाली गोभी की सब्जी। हम आज खाली गोभी की सब्जी बनाएंगे, बहुत यम्मी बहुत टेस्टी। चलिए देखिए, देखते हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए, हमने गोभी ले ली है अपनी एक, तो अपने हिसाब से जितने लोगों के लिए बनाना है उस हिसाब से हम कट कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं, हमने गोभी का जो इतना बड़ा फूल लिया था उसके आधा फूल काट कर लिया है। बड़े दो बड़े बाउल फूल है ये। तो ये देखिए गाइस, हमने कुछ पेस्ट ले लिए, कुछ सूखे मसाले ले लिए हैं। तो इनका बनाएंगे पेस्ट, टमाटर, अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट। तो ये देखिए पेस्ट बनकर तैयार है। तो चलिए बनाते हैं। ये देखिए गाइस, एक हमने ले लिया है बर्तन जिसमें हमने डाल दिया है पानी दो ग्लास के करीब, और उसमें हमने डाल दिया है नमक। इस पानी को हम बॉयल कर लेंगे और इस बॉयल पानी में हम डाल देंगे गोभी, जो कि हमने पहले साधारण नल के पानी से धुल लिया धुल लिया था। उसके बाद गर्म बॉयल पानी में हम डालेंगे। इससे दो चीज़ें होंगी, एक तो गोभी हमारी कुक हो जाएगी कुछ थोड़ी हद तक, और दूसरी बात यह है कि इसमें जो कीड़े मकोड़े होंगे वो भी निकल आएंगे पानी, नमक और पानी की वजह से। और नमक डालने से गोभी में नमक का फ्लेवर पहुँच चला जाएगा। तो ये देखिए हमने अलग निकाल करके रख ली है गाइस। अब ये देख सकते हैं कि आगे हमें क्या करना है। तो ये ले लिया हमने बेसन। तो लगभग हमने इसमें तीन तीन चम्मच, तीन स्पून के करीब हमने बेसन लगाया है। और ये देखिए अच्छे से हम बेसन को कोट कर लेंगे, ठीक है। अच्छे से बेसन को कोट करेंगे अपनी गोभियों पर और अब इसे करेंगे फ्राई। तो चलिए ऑयल में डालकर फ्राई करते हैं। ये देखिए गाइस, हमने धीरे धीरे कर कर ऑयल में डाल दिया था। गाइस थोड़ी सॉरी उसकी वजह से कि हमने गोभी में डालते हुए जो ये फूल हैं हमने डालते हुए वीडियो शूट करी थी, मगर थोड़ा सा नहीं हो पाई शूट उतनी, तो आप लोग समझ सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम गोल्डन ब्राउन करने करते हुए सारे अपने गोभी के फूल को निकाल लेंगे। तो बस बेसन बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, दो से तीन स्पून जितना आपकी गोभी में हल्का सा हो जाए। तो ये देखिए उसी वो ऑयल हमने निकाल के रख दिया है क्योंकि ऑयल हमारा ज़्यादा था। और अब इसमें हमने डाल दिया ज़ीरा, जिसको हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से तड़क जाए। अब देखिए हमने डाल दिया जो पेस्ट हमने बना करके रखा था, लहसुन, प्याज, अदरक और टमाटर का पेस्ट, तो वो हम इसमें डाल देंगे और डालकर फ्राई कर लेंगे। तो अब इसे क्या करना है, फ्राई करना है। और इसमें अब हम सूखे मसाले यूज़ करेंगे। ये देखिए हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून मिर्च पाउडर, ये हम ऐड करेंगे धनिया पाउडर। ये सारे मसाले हमने बेसिक मसाले लिए हैं। ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी सी डाली है कलर के लिए, क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छा आता है ना। तो ये देखिए इस तरह से सूखे मसाले हम इसमें मिलाते हुए भून लेंगे।
इस तरह से करते हुए अच्छे से। तो ये देखिए हम अब हमारा मसाला देखिए भुन चुका है, मसाले ने सारा का सारा ऑयल रिलीज़ कर दिया है। तो हमको इतनी देर मसाले भूनने हैं कि ऑयल अपना दिखने लगे। तो ये देख सकते हैं उस वही जो बर्तन लिया था जिसमें हमने गोभी डाल करके कोट करी थी बेसन, तो वही बर्तन ले लिया। उसी में हमने ले लिया है पानी, जो कि दो बाउल के करीब है। तो जिस हिसाब से हम आज ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं, आप जिस हिसाब से ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाना चाहते हैं, कम या ज़्यादा, तो उसी हिसाब से पानी आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से रख लीजिए। तो दो बाउल हमने पानी ले लिया है। थोड़ा सा पानी कम लग रहा है तो थोड़ा सा और हम डालेंगे, क्योंकि हमारी गोभी, हमारा ये जो ग्रेवी है वो कुक भी होगा। तो ये हो गया हमारा लगभग लगभग डेढ़ ढाई बाउल पानी, ठीक है। तो वो हमने डाल दिया। आप स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसको ग्रेवी को अच्छे से कुक कर लेंगे, क्योंकि बेसन डाला है। देखिए बेसन के कटोरे में पानी डालने से ये भी फ़ायदा है कि आपकी ग्रेवी जो है वो थिक हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि बेसन होगा ना तो बेसन अच्छे से थिक हो जाएगा ग्रेवी, और हमारे जो टेस्ट है बेसन की वजह से थोड़ा सा बढ़ कर आएगा। तो इसीलिए हमने ये काम किया। तो ये देखिए हमने अपनी गोभी ले ली है। तो अब इसको हमें क्या करना है, अभी इसमें हमें ऐड नहीं करना है, क्योंकि गोभी हमारी लगभग लगभग एटी परसेंट कुक है, तो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट कुक करना बाकी है। तो हम ग्रेवी को अच्छे से पका लेंगे, जिससे उसमें कच्चेपन का फ्लेवर ना रहे, बेसन भी अच्छे से कुक हो जाए, तो उसको अच्छे से पका लेंगे, अच्छे से कुक करेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस, इस तरह से कुक करेंगे। ये देखिए बॉयल होते होते आपको जितनी थिक ग्रेवी चाहिए उतना ही आपको बॉयल कर लेना है। तो लगभग लगभग हमारी होने वाली है। तो अब इसमें हम डाल देंगे, देखिए ग्रेवी हमारी पक कर अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपनी गोभी। आप क्या करेंगे, देखिए एटी परसेंट तो हमारी गोभी पहले से ही पकी थी, ट्वेंटी परसेंट अब हम इस ग्रेवी में डाल करके गोभी को पका लेंगे, ठीक है, चलाते हुए। देखिए ऐसी अगर आप गोभी बनाकर खिलाएंगे ना बच्चों को, तो बच्चे कभी गोभी के लिए मना ही नहीं करेंगे। तो ये देखिए गोभी पक चुकी है हमारी। तो अब हम डालेंगे इसमें गरम मसाला अपने स्वाद टेस्ट के अनुसार, हाफ टेबल स्पून हमने ऐड किया हुआ है। अब इसमें डालेंगे हरी धनिया और अब इसको हम मिक्स करके सर्व करेंगे। गाइस ऐसी सब्जी बनाकर अपने बच्चों को खिलाएंगे ना तो वो रोज़ यही बोलेंगे कि मम्मा गोभी की ही सब्जी बना करके हमें खिलाओ। जो बच्चे गोभी नहीं खाते वो भी गोभी खाएंगे, मांग मांग कर एकदम उंगलियां चाटेंगे। तो चलिए इसे सर्व करते हैं हम अपने बाउल में।
ये देखिए गाइस, ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है इसकी, थिक लग रही है बिल्कुल, क्योंकि गोभी में तो ऐसा कुछ होता नहीं है जिसकी वजह से ग्रेवी हमारी गाढ़ी हो जाए, तो इसीलिए हमें बेसन का यूज़ करना पड़ता है। तो खाली गोभी की सब्ज़ी इतनी यम्मी, इतनी टेस्टी बन करके तैयार होगी। ये देखिए हरी धनिया से हमने गार्निश कर दिया है इसको। तो अगर हमारे, हमारी ये रेसिपी अपने घर में बनाएं, पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। और प्लीज़ अपने कमेंट ज़रूर हमें बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी या हमारी रेसिपियाँ कैसी लगती हैं आप लोगों को। तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you.